नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Gyansindhu Coaching Classes में। प्रतिदर्श प्रश्न पत्र यानी आप सभी लोग जानते हैं model paper 2023 की झड़ी लगाए हुए हैं हम। 2023 की जो आपकी प्री बोर्ड परीक्षा होगी वो खासा इंपॉर्टेंट होने वाली है। कारण ये है कि लोग चिल्ला रहे हैं कि प्रमोट होंगे प्रमोट होंगे, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, प्रमोट नहीं होंगे। फिर भी जो प्री बोर्ड परीक्षा के नंबर हैं वो उतने ही मायने रखते हैं जितने की बोर्ड परीक्षा के मायने रखते हैं। कारण अगर कदाचित आप प्रमोट होते हैं तो इनको आधार बना लिया जाता है प्री बोर्ड परीक्षा के नंबरों को। इसलिए इस पेपर को ढेर सारे लोगों तक आप शेयर कर दीजिए और डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक है जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल आप model paper dot info पर जाकर के भी इसे डाउनलोड कर पाएंगे। प्री बोर्ड परीक्षा के ढेर सारे मॉडल पेपर वहां हर विषय के पड़े हुए हैं। प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। चूंकि ओएमआर शीट पर आधारित 20 अंक के बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे और 50 अंक के कॉपी में लिखने वाले आपके प्रश्न होंगे, तो बस आप सभी चीजें जानते हैं, फटाफट क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। 20 प्रश्न जो कि आपको ओएमआर शीट में जिनके विकल्प चुनकर के गोला भरना होगा, ये 20 के 20 नंबर के होते हैं। अगर एक भी नंबर आपने मिस कर दिया तो वो आपकी बहुत बड़ी हानि होगी, ठीक है, क्योंकि कंप्यूटर से आपकी ये कॉपियां चेक होंगी। ओएमआर शीट कंप्यूटर से ही हमेशा चेक होती हैं, कोई मैनुअली चेक नहीं होती हैं। इसलिए काट पीट, इरेजर लगाना, वाइटनर लगाना, ये सब काम नहीं करने हैं आपको। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर रहा कि निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है, उसे पहचान कर लिखना है। रामविलास शर्मा कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं, रांगेय राघव ख्याति प्राप्त आलोचक हैं, या मेरी लद्दाख यात्रा के लेखक राहुल सांकृत्यायन है, क्या भूलूं क्या याद करूं आत्मकथा विधा की रचना है। तो इसका जो सही जवाब है वो चौथा ही सही जवाब है, क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। चार भागों में इनकी आत्मकथा प्रकाशित है। क्या भूलूं क्या याद करूं, नीड़ का निर्माण फिर फिर, बसेरे से दूर, दस द्वार से सोपान तक, ये चार भागों में इनकी आत्मकथा प्रकाशित हुई है। ज्ञानीबद्ध ट्रिक के माध्यम से आप इसे याद कर सकते हैं। तो इसका डी सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से जीवनी कौन सी है? Gyansindhu classes dot com पर भी जाकर के आप ऐसे तमाम पेपर्स पा सकते हैं। जीवनी कौन सी है? बसेरे से दूर, अनामदास का पोथा, कलम का सिपाही या शाश्वती। तो शाश्वती ये एक डायरी है, अनामदास का पोथा उपन्यास है, बसेरे से दूर आत्मकथा है, और जो आपका कलम का सिपाही है वो आपका अमृत राय द्वारा लिखा गया जीवनी है। किसकी? प्रेमचंद की जीवनी है। तो कलम का सिपाही यहां पर सही हो जाएगा। बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में किस लेखक का संबंध है, यानी किस लेखक का जन्म बस्ती जिले के अगोना नामक गांव में हुआ था? तीसरा प्रश्न है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपका सही जवाब है।
बस्ती जिले के अगुना नामक गांव में इनका जन्म हुआ था। चंद्रगुप्त किस विधा की रचना है, फटाफट बताइए। कहानी है, उपन्यास है, नाटक है, निबंध है, क्या है? तो चंद्रगुप्त क्या है? चंद्रगुप्त एक नाटक है। लेखक कौन है? इसके जयशंकर प्रसाद लेखक हैं। मेरी आत्मकथा के लेखक कौन है? मेरी आत्मकथा बाबू गुलाब राय, राहुल सांकृत्यायन, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या फिर महात्मा गांधी कौन है? तो यहां पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपका सही जवाब होगा। रासो ग्रंथों की भाषा कौन सी है? ब्रजभाषा है, अवधी है, डिंगल है या फिर खड़ी बोली है? तो जो डिंगल भाषा थी वो रासो, रासो ग्रंथों की भाषा हुआ करती थी, डिंगल भाषा, जो कि राजस्थानी मिश्रित थी, नहीं, हाँ ठीक है, तो ये खड़ी बोली मिश्रित थी, थोड़ा सा इसकी जो टकार और डकार वर्णों का प्रयोग इसमें होता था, डिंगल भाषा, ठीक है। और भक्ति काल की रचना निम्न में से कौन सी है? साकेत, विनय पत्रिका, लहर और प्रेम माधुरी। देखो विनय पत्रिका किसकी लिखी है? तुलसीदास के द्वारा लिखी गई है। और तुलसीदास कब हुए? भक्ति काल में ही हुए थे। तार सप्तक काव्य के संपादक कौन है? तार सप्तक एक पत्र था, काव्य पत्र कह सकते हैं या पत्रिका के, के जैसा कह सकते हैं, ठीक है। तो ये इसके काव्य के संपादक कौन थे? सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यायन, अज्ञेय आपका सही जवाब हो जाएगा। वन पथ पर कविता किस कृति से संबंधित है? ठीक है, वन पथ पर, वन पथ पर कविता किस कृति से संबंधित है? और वह कृति जो है वो तुलसीदास की लिखी हुई है। जानकी मंगल से, पार्वती मंगल से, रामाज्ञा प्रश्न से, कवितावली से, किसकी ली गई है बताइए? सही जवाब होगा कवितावली। कवितावली तुलसीदास द्वारा रचित है और जिसमें जो वन पथ पर जो आपकी कविता है आपके किताब में, वो कवितावली से ही ली गई है। बिहारी की काव्य शैली क्या है? मुक्तक शैली है, प्रबंध शैली है, खंड काव्य है या फिर ये सभी? बिहारी ने खंड काव्य नहीं लिखे, बिहारी ने महाकाव्य नहीं लिखे, बिहारी ने ये सब कुछ नहीं लिखा। बिहारी ने केवल मुक्तक काव्य की रचना की है। किसकी काव्य की रचना की है? मुक्तक काव्य की रचना की है, ठीक है। मुक्तक काव्य क्या है? चुना हुआ गुलदस्ता है। और प्रबंध काव्य क्या है? ये एक विस्तृत वनस्थली है, आप समझ सकते हैं। एक जंगल है प्रबंध काव्य और जंगल से चुना हुआ फूल है मुक्तक काव्य। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है। तो मुक्तक किसे कहते हैं? छुटपुट कविताएं करना, मतलब किसी खंड काव्य महाकाव्य को ना लिख करके छुटपुट रचनाएं करना, मुक्तकों में कहना, वो मुक्तक होता है। हंसी हंसी भाजें देखी दुल्हा दिगंबर को, पाहुनी जे आवे हिमाचल के उछाह में, सीस पर गंगा हसे भुजनी भुजंगा हसे, हास ही को दंगा भयो नंगा के विवाह में। इन पंक्तियों में रस कौन सा है?
हास्य रस है, श्रृंगार रस है, अद्भुत है या फिर शांत रस, कौन सा रस है? हंसी हंसी भाजें देखी दुल्हा दिगंबर को। तो यहां पर हास्य रस है क्योंकि शंकर जी का विवाह हो रहा है और जो आता है वो देखता है उस शंकर जी जैसे दूल्हे को देखता है, और चूंकि वो दिगंबर हैं यानी वस्त्रहीन हैं, तो जो भी पाहुनी अर्थात मेहमान आते हैं हिमाचल अर्थात राजा हिमाचल के उत्साह अर्थात महल में जो आते हैं वो सब देख देख करके शिव जी को हंसते हैं। और उसके शीश पर बैठी हुई गंगा भी हंस रही है, भुजाओं में जकड़ा हुआ भुजंग अर्थात सर्प भी हंस रहा है। इस प्रकार हास्य का ही एक दंगा सा हो गया था किसके? नंगा अर्थात शिव के विवाह में। तो हास्य रस है। कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा, इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार? तो सीधी सी बात यहां सम वर्ड आया है, ठीक है, सम शब्द आया है, सम समान, सम के जैसा, के तरह की, के की भांति, तो वहां पर उपमा अलंकार होता है, तो यहां पर उपमा हो गया। जिस छंद के प्रत्येक चरण में एकमात्र एक समान मात्राएं होती हैं उस छंद को क्या कहा जाता है? एक समान मात्राएं होती हैं उसको वर्णिक सम कहा जाता है, विषम कहा जाता है, सम कहा जाता है या फिर मुक्त छंद कहा जाता है। तो ये सही जवाब आपका होगा सममात्रिक छंद। प्रत्येक चरण में समान मात्राएं तो सममात्रिक छंद, आ, और आधे में समान आधे में विषम तो अर्धसम मात्रिक छंद, और हर एक चरण में अलग अलग मात्राओं की गणना विषम मात्रिक छंद कहलाता है, ठीक है। अनंत शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? अनंत में अन लगा हुआ है। अगर अन उपसर्ग से अंत में जोड़ते हैं तो पूरा बनेगा क्या? पूरा अनंत शब्द आपका बन जाता है। आई प्रत्यय से युक्त कृदंत शब्द कौन सा है? कृदंत शब्द कौन सा है? कृदंत मतलब होता है जो क्रिया से अंत होता है, ठीक है, कृदंत प्रत्यय होता है जो क्रियाओं में लगते हैं। आई प्रत्यय से युक्त कृदंत शब्द कौन सा है? बड़ाई, भाषाई, पढ़ाई, लघुताई। तो देखो कृदंत एक बहुत क्लिष्ट प्रश्न, एक बहुत कठिन प्रश्न ये माना जा सकता है। कंपटीशन के तौर पे ये प्रश्न पूछा गया है, जैसे कंपटीशन में पूछा जाता है। यहां पे पढ़ाई है, पूछ रहा है कृदंत। कृदंत का अर्थ होता है क्रिया में लगने वाला प्रत्यय, ठीक है। तो क्रिया में पढ़ाई क्या है? क्रिया है, और क्रिया है तो पढ़ाई में आई प्रत्यय लगा है। पूर्व पद संख्यावाची किसमें होता है? तो द्विगु समास में आपका होता है। शिकारी का बाण हिरण को लगा, रेखांकित का पर्यायवाची। तो बाण का मतलब क्या होता है? बाण का पर्यायवाची शर होता है। क्या होता है? शर। और प्रभृति एव का संधि विच्छेद क्या होगा? तो प्रभृति धन एव पहला ही हो जाएगा। ये आपका यण संधि है, केवल आपको यण संधि ही पढ़नी है, ठीक है। मति का द्वितीया बहुवचन का रूप होगा, मति मतिम।
ठीक है, मति ही मति मतया मतये, यानी मति का द्वितीया बहुवचन का रूप क्या होगा? तो आपका जो सही जवाब है वो फर्स्ट होगा, मति मती ही, द्वितीया का बहुवचन मति मती ही। ठीक है, बीच वाला नदीभ्या में विभक्ति और वचन बताना है आपको। नदी नदीम नदीभ्या वाला है ना, वो नदी नदी नद्या नदई, तो नदीभ्या में विभक्ति और वचन बताना है। भ्या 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 द्वितीया तृतीया चतुर्थी का बहुवचन होता है, तो तृतीया चतुर्थी का बहुवचन नहीं है क्या? तो यहां पर जो सही जवाब है वो थर्ड होगा आपका, पंचमी का बहुवचन, चतुर्थी और पंचमी का बहुवचन होता है। ठीक है, फिर यहां देखिए वर्णात्मक प्रश्न आपके आएंगे। वर्णात्मक में आपको गद्यांश दिया होगा, गद्यांश के नीचे तीन प्रश्न दिए होंगे, तीन प्रश्नों के उत्तर देंगे तो आपको छह नंबर मिल जाएंगे। तो विश्वास पात्र मित्र से बड़ी रक्षा रहती है, जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे समझना चाहिए कि खजाना मिल गया। विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषध है। कहने का तात्पर्य यह है कि अगर मित्र है उस पर भी विश्वासी मित्र है तो जीवन में बहुत बड़ी रक्षा हो जाती है। कारण यह है, मित्र तो बहुत सारे मिलते हैं, लेकिन विश्वास पात्र मित्र मिलना ठीक उसी प्रकार है जैसे कोई खजाना मिल गया हो। ऐसा मित्र दुर्लभ होता है, क्योंकि विश्वास पात्र मित्र जो है वो जीवन की औषधि है, जीवन में वो दवाई का काम करता है। ठीक है, तो उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है, तो ये मित्रता आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो गद्यांश का संदर्भ कैसे लिखेंगे? प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के मित्रता नामक निबंध से लिया गया है। इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। रेखांकित अंशों की व्याख्या हमने बता दी। विश्वास पात्र मित्र की तुलना किससे की गई है? तो जीवन की औषधि से तुलना की गई है। दूसरा गद्यांश देखिए, यह एक नैतिक आध्यात्मिक स्रोत है जो अनंत काल से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संपूर्ण देश में बहता रहा है और कभी भी कभी मूर्त रूप होकर हमारे सामने आता रहा है। ये हमारा सौभाग्य है कि हमने ऐसे ही मूर्त रूप को अपने बीच में चलते फिरते हंसते रोते भी देखा है और जिसने अमरत्व की याद दिलाकर हमारी सूखी हड्डियों में नई मज्जा डाल दी है। वो अमरत्व सत्य और अहिंसा का है जो केवल इसी देश के लिए ही नहीं, आज मानव मात्र के लिए, जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक हो गया है। अब ये रेखांकित अंश है और इसकी व्याख्या करनी होगी। उपरोक्त गद्यांश का संदर्भ तो आपका भारतीय संस्कृति से लिया गया है और ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा लिखा गया है। लेखक ने गद्यांश में क्या संदेश देना चाहा है? तो लेखक ने इस गद्यांश में सत्य और अहिंसा को जीवन में उतारने का संदेश देना चाहा है। रेखांकित अंश की व्याख्या करते समय आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कहते हैं कि भारत की राष्ट्रीय एकता की प्राण शक्ति इसकी नीति और इसके आध्यात्म में निहित है। वास्तविकता यह है कि भारतीय संस्कृति में पवित्र चरित्र और आत्मा संबंधी चिंतन का झरना सदैव से ही अबाधगत से बहता रहता है। यह झरना कभी स्पष्ट नहीं दिखाई देता है, कभी परोक्ष रूप में बहता है, कभी प्रत्यक्ष रूप में बहता है। हमारे सामने समय समय पर उच्च चरित्र वाले, ठीक है, समय समय पर क्या, उच्च चरित्र वाले और धार्मिक एवं आत्मिक चेतना से संपन्न महापुरुष आते रहे हैं। यह हमारा सौभाग्य ही कहा जाएगा कि आधुनिक युग में इसे, इस चरित्र और आध्यात्म की सजीव एवं साकार मूर्ति महात्मा गांधी के रूप में हमारा नेतृत्व किया है, है ना। कि उन्होंने, यहां पर आप देखेंगे तो क्या लिखा है, यहां पर लिखा है कि यहां पर कहते हैं कि उस रूप को हमने मूर्त रूप में, गांधी जी को मूर्त रूप में हमने देखा है। कैसे देखा है? साकार रूप में देखा है। कैसे? चलते फिरते देखा है, उठते भाग दौड़ते देखा। किसने देखा? हंसते हुए भी देखा, देखा है, रोते हुए भी देखा है। किसने? अब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने देखा है, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद के सामने थे महात्मा गांधी, है ना। तो वही कह रहे हैं महात्मा गांधी के बारे में कि ऐसे महात्मा गांधी को हमने प्रत्यक्ष रूप से देखा है, चलते फिरते देखा, हंसते रोते देखा है। और फिर कहते हैं वो अमरत्व तो सत्य हिंसा का है। कहते हैं कि जिस अमर तत्व ने इस भारत को नवीन जीवन दिया, नई चेतना दी, नई स्फूर्ति दी, वो तत्व क्या है? सत्य और अहिंसा का है। ये तत्व मिटाने से कभी नहीं मिटता। सत्य और अहिंसा का ये जो तत्व है न केवल किसी एक देश का की उन्नति के लिए आवश्यक है, बल्कि हर एक मनुष्य के लिए, हर एक प्राणी के लिए सत्य और अहिंसा आवश्यक है। ठीक है, तो ये हो गया। बाकी निर्गुण कौन देश को बासी, मधुकर कही समुझाही सौह दे, बूझति साच नहासी, निर्गुण कौन देश को वासी। यहां पर गोपिकाएं, उद्धव जब बताते हैं गोपिकाओं को, सूरदास के पदों से लिया गया है, उद्धव कहते हैं गोपिकाओं से कि आप सब कुछ छोड़कर निर्गुण ब्रह्म की उपासना करो। तो क्या कहती हैं गोपिकाएं कि निर्गुण कौन देश को वासी, कौन से देश में निर्गुण रहता है, हम किसी निर्गुण को नहीं जानती। हे मधुकर, मधुकर रूपी हे उद्धव, कही समुझाई सौह दे, मैं तुमको कसम देकर कहती हूं, बूझती सांच न हासी, मैं तुमसे सच्ची पूछ रही हूं, हंसी नहीं कह रही हूं। कौ है जनक, आप ही बता दो उसका कौन बाप है, कौन है जननी, कौन माता है, कौन नारी को दासी और कौन सी उसकी स्त्री है, कौन सी उसकी दासी है, बताओ हमें बताओ। कैसो बरन, उसका रंग कैसा है, वेश है कैसो, उसका वेश कैसा है, किही रस में अभिलाषी और कौन से रस की इच्छा करता है। पावे गोपुन कियो आपनो, अपना किया पाओगे, जोरे करोगो गांसी। अगर गांसी माने होता है छल, अगर तुमने छल किया है उद्धव तो तुम अपना किया हुआ पाओगे। अगर तुम मेरे साथ छल करोगे तो अपना किया हुआ पाओगे। सुनत मौन होए रहे हो बाबरो, वो बावरा मधुकर जो है, मधुकर कौन? उद्धव। वो सुनते ही बावला हो गया। सूरदास कहते उसकी सारी बुद्धि भ्रष्ट हो गई। तो मधुकर किसे कहा गया? मधुकर उद्धव को कहा गया। उसे किस बात की सौगंध खिलाई जा रही? सत्य बोलने की सौगंध। रेखांकित अंश की व्याख्या कर ही दी। और प्रस्तुत पद में मुख्य रूप से किस अलंकार का प्रयोग हुआ है, किस अलंकार का प्रयोग हुआ है ये बताइए। निर्गुण कौन देश को बासी, ठीक है, प्रमुखता वक्रोक्ति अन्योक्ति अलंकार का प्रयोग हुआ है, वक्रोक्ति और अन्योक्ति अलंकारों का प्रयोग हुआ है। सच्चा प्रेम वही है जिसकी तृप्ति आत्म बलि पर हो निर्भर, त्याग बिना निष्प्राण प्रेम है, करो प्रेम पर प्राण निछावर, देश प्रेम वह पुण्य क्षेत्र है, अमल असीम त्याग से बिलसित, आत्मा के विकास से जिसमें मनुष्यता होती है विकसित। सच्चे प्रेम की परिभाषा बताइए। सच्चे प्रेम की परिभाषा, सच्चा प्रेम वही प्रेम, प्रेम वही है जिसकी तृप्ति आत्म बलिदान पर निर्भर करती हो, जो आत, जो आत्म बलिदान पर ही जाकर के संतुष्ट होता हो और त्याग के बिना प्रेम निष्प्राण हो जाता है। यह सच्चा प्रेम है। ठीक है। और कैसा प्रेम निष्प्राण हो जाता है? त्याग रहित प्रेम निष्प्राण हो जाता है। रेखांकित अंश की व्याख्या कहते हैं कविवर रामनरेश त्रिपाठी कि देश प्रेम जो है एक ऐसा पुण्य क्षेत्र है जो निर्मल असीमित त्याग से सुशोभित है, होता है और आत्मा के विकास से ही उसमें मनुष्यता का विकास होता है। देश प्रेम वो पावन पवित्र पुण्य क्षेत्र है। ठीक है। आ, फिर कहते हैं निम्नलिखित लेखकों में से एक का जीवन परिचय। भाई साहब जीवन परिचय हम सब करा दिए हैं, आराम से देखिए, प्लेलिस्ट बनी हुई है, क्रैश कोर्स ले लीजिए फ्री में। हम किसी से पेड वगैरह की बात नहीं करते हैं, बस निशुल्क है सब। आप मांग लीजिए व्हाट्सएप पे, हम दे देंगे। अबाउट सेक्शन में नंबर है, कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सएप ओनली कीजिएगा। ठीक है। तो ये पांच पांच नंबर के इस बार आएंगे और पिछले वर्ष तीन नंबर का ही आया था, इसलिए समझो। एषा नगरी भारतीय संस्कृते संस्कृत भाषायाश्च केंद्र स्थलम अस्ति। वैसे बहुत बार हमने इसको पढ़ाया है, लेकिन फिर भी एक बार मैं पढ़ाता हूं। एषा माने यह, नगरी माने नगरी, भारतीय संस्कृते है यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषायाः च, और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थलम अस्ति, केंद्र स्थली है। इत एव संस्कृत वांग्मयस्य संस्कृतेश्च आलोकः सर्वत्र प्रसृतः। इतेव माने यहीं से संस्कृत साहित्य का और संस्कृत का आलोक माने प्रकाश सर्वत्र प्रसृता सब जगह फैला है। मुगल युवराज दारा शिकोह, मुगल युवराज दारा शिकोह अत्रागत्य ने यहां पर आकर के भारतीय दर्शन शास्त्राणाम अध्ययनम अकरोत्, भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया। सतेषाम ज्ञानेन तथा प्रभावितः, वो उसके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ, ऐसा प्रभावित हुआ, यत माने कि तेन माने उसने, उपनिषदाम माने उपनिषदों का अनुवाद माने अनुवाद पारसी भाषायाम कारिता पारसी भाषा में करा दिया। बहुत इंपॉर्टेंट ये है। और एकदा बहवा जना धूमयानम आरुह्य नगरम प्रति गच्छन्ति इसमें ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लंबा है इसलिए नहीं पढ़ाएंगे, टाइम बहुत लगेगा। चैप्टर पढ़ लीजिएगा, पढ़ा चुके हैं। फिर आपका श्लोक आया है हतो वा प्राप्य स्वर्गम जित्वा वा भोक्षसे महीम। संदर्भ इसका लिखना होगा, सबका संदर्भ लिखना होगा, ये भी 5 नंबर का है कि ये वीरावीरेण पूज्यते से है। हतो वा प्राप्य स्वर्गम, तो अर्जुन से श्री कृष्ण कहते हैं यदि मार दिए गए तो स्वर्ग को प्राप्त करोगे और जीत कर पृथ्वी का भोग करोगे। इसलिए निराशी निर्ममो भूत्वा, इसलिए आशा रहित और ममता रहित होकर के और संताप रहित होकर के, विगत ज्वरा माने संताप रहित होकर के युद्धस्व युद्ध करो। धान्यानाम उत्तम, ये कहां से लिया गया है आप बताइए? ये लिया गया है जीवन सूत्राणि से। उन्होंने कहा धान्यानाम उत्तमम किसमें, धान्यों में उत्तम क्या है, धनानाम स्यात् किम उत्तमम, और धनों में उत्तम क्या है, लाभानाम उत्तमम किम स्यात्, लाभों में उत्तम क्या होता है, सुखानाम श्याम, श्याम स्यात् किम उत्तमम, और सुखों में उत्तम क्या होगा। तो धान्यानाम उत्तमम दाक्ष्यम, दक्षता या चतुराई जो है वो धान्यों में उत्तम है। और धनानाम उत्तमम श्रुतम, और धनों में उत्तम है श्रुतम माने वेद। क्या धनों में उत्तम है? वेद। लाभानाम श्रेया, श्रेय कल्याण, लाभों में उत्तम है कल्याण। आरोग्यम सुखानाम, और सुखों में उत्तम है आरोग्य। और तुष्टि उत्तमा। अच्छा, लाभों में श्रेयस्कर है आरोग्य यानी स्वास्थ्य लाभ। स्वास्थ्य लाभ क्या है? लाभों में सबसे श्रेयस्कर है। और सुखानाम तुष्टि उत्तमा संतोषम परम सुखम कहा गया ना, तो सुखों में क्या उत्तम है? तुष्टि यानी संतोष उत्तम है। फिर आपको एक श्लोक लिखना होगा जो इस पेपर में न हो, और फिर प्रश्नों में से किन्हीं दो के प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखना होगा। वाराणसी कस्या भाषाया केंद्रस्थम इस केंद्रम अस्ति, तो वाराणसी संस्कृत भाषायाः केंद्रम अस्ति। ठीक है, पुरुराजः कः आसीत्? पुरुराजः एकः भारतवीरः आसीत्। ठीक है, और ग्रामीणान कः उपाहसत? ग्रामीणान नागरिकः उपाहसत। केन सर्वं मृण्मयं विज्ञातं स्यात्? तो यहां हो जाएगा मृतपिंडेन। ठीक है, मृतपिंडेन सर्वं मृण्मयं विज्ञातम। ठीक है, अपने पाठ्य पुस्तक के आधार पर खंडकाव्य आपको करना होगा। खंडकाव्य की प्लेलिस्ट भी बनी हुई है और क्रैश कोर्स में भी हमने सब कुछ दे दिया है, तो समझिए आप। ठीक है, तो खंडकाव्य आप कर लीजिएगा, चरिचित्रण बहुत इंपॉर्टेंट है खंडकाव्यों में। फिर आपका 9 नंबर में इस बार आने वाला है क्या? निबंध। तो ये भैया ना छोड़ो। राष्ट्रीय नई शिक्षा नीति, भ्रष्टाचार की समस्या, देश प्रेम और वृक्षारोपण। देश प्रेम करा चुके हैं, वृक्षारोपण का महत्व, भ्रष्टाचार की समस्या सब करा चुके हैं। नई शिक्षा नीति ये करा देंगे हम। ठीक है, तो आज का ये पेपर डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक हमने दे दी है, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। और एक बात सुन लीजिए, Gyansindhu Classes dot com पर ढेर सारा स्टडी मटेरियल और मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। मॉडल पेपर डॉट इन्फो पर आपको तमाम मॉडल पेपर आपको आपकी हर विषय के मिल जाएंगे। तो अभी डाउनलोड कीजिए बिना किसी देर किए हुए। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका कर्म है शेयर करना, प्रमोट प्रमोट के चक्कर में ना पड़ो, परीक्षा 100-200 परसेंट होगी, आप टेंशन न लो, ठीक है, आप पढ़ते रहो बस।